समस्कार, कच्छा यागारका विद्यार्थी भाई बेनियरों, आजा हमी पहलो पाट बीर पुर्खा लियरो उपस्तित बायका छों, आजा को कच्छा मा विद्यार्थी भाई बेनियर लाए हारदिक स्वागत छों समय बंदा पहला तो यो बीर पुर्खा कविता, कविता बिद्यार्थी भाई बारे मां सामान्य जानकारी गरोना चाहन छों यो कवि सब्दमा ता प्रत्य लागे र कविता बने को छो, कविता सब्दा ये सरी बने को छो तो कवि सब्दमा ता प्रत्य भनेवितिक कई कवि र कविता को अर्थ एक आपसमा सानिध्य छो सामिप्यता छा इद्दुई का बिजमा कविता बने को कवि को सिर्जना वा रचनाव कविमा कवित्त होंच कविले आपनो गाउं, घर, समाज तेहे कोंच उसले आपनो माटोर संस्कृती चिने कोंच तेह कोंच माटोर संस्क्रिति प्रति उसको स्रद्दार आस्ता उंच उसको ममता उंच उसले शुख, दुख वा माया प्रेम को भावनापनी संगालेकोंच उविश्य द्रAwश्टापनी उंच इन nickel, कुराहरो द्रिश्य, परिद्रिश्य, घटना, परिगटना, बातावरण, अधीको कलात्मक प्रस्तुतिले साइट्यको रूप लिनपुग्जा। जीवन, जगत, इतियांस, संस्कृति, कला, धर्म, धर्शन, मानविय, सभाब, समाज, प्रकृति, यात्रा, अनि राष्ट्र, राष्टियता, आधीको अनुभूती कविता को विशे बनना सर्च। ये सरी हर्दा कविता का विशे बस्तोहरू हम्रो प्रकृति, समाज, बाताबरन, भुगोल, इसमय बनना सक्षा। कविता विदा साइट्यको बिराट सोरूप अनि कविता विदालाई जेठो विदाकरूपा पनिलीन्च। इसका बिविन्न सोरूप परूँचा। मुर्तक, फुटकर कविता, खंड काव्य, महा काव्य, आधी कविता का रूप हम्रूप। तो ये सरी कविता लयात्मक सैलीमा लेखियो को योटा रचना हो। कवितामा लया हुँचा, कवितामा छंदा हुँचा, कवितामा भाब हुँचा, तेसेलेता बनींचा, पारस्मनी प्रदानलेपनी बने काशन। कवि, कविता होँच, कविता, कवि होँच, तवपो, कविता हुँचा, सब दथुपारी, कनके हुँचा, भाब भैपो हुँचा। इसेरी कवि, कवि, एर कविता, एका पसमा नजीक का कुराहरुँँच, सामेप्यता हुँच, समंदारान छा, बने कुराहरु, हमिले पर्खराई बने का कुराहरु भाट, कविता के हो, बने सामन्यरुप मां। चिन्ना आमिलाई सहव पुक्छा अब हामी यो बीर पुर्खा कभी ताका कभी को बारेमा सानो जानकारी लिम्छाऊं तेस्वची आमी कभी तातर फे लागछूं। है ता लह यर्नुस्त भाईबे नेरू बीर पुर्खा कभी ताका कभी प्रात्यापक डाक्टर बास्देव त्रिपाठी हो। उनी नेपाली साहित्य समालो चना छेत्र का तस्सम्राट नहीं हूं। विसिस्ट प्रतिवा हूं। प्रात्यापक डाक्टर बास्देव त्रिपाठी को जन्मा भानुनगरपाली का तनहुजी लाखो भानुनगरपाली का भानुनगरमा विक्रम सम्मत उन्नेश से उनांचे चैत्र तेईश कते भैको हूं। एसरी एस्रमण्य स्थान मा जन्मिये का कवीत्रिपाठी, कवीता, गीत, खंडकाब्य, महाकाब्य, समालोचना का सिद्धास्त प्रतिवापनी हूं। अर्था उन्ही एस्र चैत्र का महान रविशिष्ट प्रतिवाव। उनको साइट्य चैत्रमा, समालोचना का चैत्रमा महत्तो प्रणयोगदान रई आयकोच। तो कवीत्रिपाठी को योद दुनिया तिम्रही हो पईडो कवीता हूं। उनका फुटकर कवीता लगाएद खंडकाब्य, महाकाब्य, जीती संग्र, जस्ता दरजनों कृतियरू प्रकासित्च। कवीत्रिपाठी प्रकृति प्रेमी, संस्कृति प्रेमी, मानप्तावादी, देशभक्त, राष्ट, राष्टियता का भावलाई, भावनाहरू लाई, ससक्त रूपमा उठावन सक्ने महान प्रतिवाव। उनका कृतियरू दरजनों छान, और उनले समालोचना का छेत्रमा तावज भिशिष्टा योगदान पुरियाय का छान। तेती मात्रे होईना, उनले भाषारस, भाषा का छेत्रमा, नेपाली भाषा सम्रिद्धी का छेत्रमा महात्तो प्रण योगदान पुरियाय का छान। अनि, उनले आपनों समय महत्तो प्रण रुप मा ब्यतित कर दे, बिविन्न साहित्यको स्यवा मात्रे होईना, उनले बिविन्न स्यत्रमा रायरा नेत्रित्तो पनी गारे का छन। तेती मात्रे होईना, उनले मान, सम्मान, पुरस्कार अनगिन्ती रुप मा प्राप्त गरे का पनी छन। इसता बिशिष्ट प्रतिवा द्वारा लेखिये को यो बीरपुर्खा कविता हो। अब बीरपुर्खा कविता को बारे मा शामन्य चर्चा गरे रहे हो। तब बीरपुर्खा कविता बीरपुर्खा ले गरे को योगदान सम्झावने कविता हो। अनि नेपाली सेना ले, अन्य सेना अरू संगा, दुस्मन अरू संगा, नेपाल लाई धावा बोलने अरू संगा, नेपाल को सिमाना लाई, नेपाल को अस्तित्तो लाई, खत बद्यावने अरू संगा, अनि तेसलाई बिथोलने अरू संगा, लडे को योटा, महान, त्या रब बलिदान सम्झावने कथा पनी हो ऐले जुन सिंगो नेपाल छा त्यों सिंगो नेपाल हामरा पुर्खारुको पुरुशार्थले पौरकले मात्रय त्यों सम्भब भयको हो कभी त्रिपाठी को प्रस्तुत कभीता बीर पुर्खा को त्याग रबलिदान सम्झावने कभीता येस कभीता मां कभी देशभक्ति को भावनाले उत्प्रोत पायका जो उनले एस कभीता मां मां देशभक्त बीर पुर्खा को बीरता, सौर्य रब पराक्रम को गौरब गाथा गायकाच हामी बीर पुर्खा को त्याग रबलिदानले रच्छित एस मुल्क को सम्रिदी मां हामी सबै जुटनु पर छा देश को सार्वहोमिकता, सोतंद्रता, राष्टी अखन्रता मां आज आउन दिनु हुदैना बन्ने गहन रशभन भाव कभीता मां अभिव्यक्त बाएको जा इस रियो कभीता उत्रिष्ट कभीता को रूप मां रखको छाँ, तपि दियार्थि भाई बने अरू, अभा हामी ले यो बीर पुर्खा कभीता को परीवेश अलिकेति कुरारू शुनें, सिक्यों, अभा यो कभीता लाई, चंदर लया, यो कभीता चंदमा चा, लया माँ कभी तामा छंदा उंच लय उंच इसलाई गाउने विशिष्ट तरीका आरूपनी उंच न इसका भागा आरूपनी उंच न इसलाई गाउने कोशिश पनी हमले बाचन गरने कोशिश लय बद्द बाचन गरने कोशिश पनी गरनूपर छा प्रस्तुत बीरपुर्खा कविता ज्यावरे छंदा मारा अचिये कोछ एस कविता का प्रत्येक खरफ मां सुर अचेर रहेकाँच तो ज्यावरे छंदा 14 अचेर को, सुर अचेर को, पनि उन्छा यो चाई प्रतेक चार-चार अचेर मा छोट्टो विश्राम गर्दै बाचन गर्ना सकीने कविताओ स्वासको एक जग्खामा उचार्णोंने बड़ा अर्गो समग लाई ने अचेर बनींच येस कविता लाई बाचन गर्ने तरीका अरूपनी आमी सिक दाए छों तप है अरूशंगा पाठ्य पुष्तक पाणी छा भैनता लाई अब ज्यावरे छान्दा बिभिन्ना कीसिम का होंचन मा एक दिवाटा उधारन अरूदीन छू ती ज्यावरे छान्दा एक ही सवाई एक ही सिम का होंचन मानने छाई ना जस्तो तमाया ले पड़े को उनुपर छा जस्तो मुना मादन पनी ज्यावरे छान्दा वाले खियेको खन्दा का बिया हो इसको उधारने रूँ जस्ताई के अरूश्ता हात का मैला सुन का थाईला के गर्चा धनाले सागर सेश्नु खायेको बेश अनन्दी मनाले यहांचाई हात का तीन अक्षेर मैला दुए अक्षेर तीन दुए पांच तेस्ताई सुन का थाईला तीन दुए के गर्चा तीन धनाले तीन यहांचता सुर यहो पनी सुर अक्षेर का यहो यह लाई यह सरी का अनना सगीन चा तीस्ताई गर्च अर को उदारन ताप हाले पड़ाई का यही जस्ताई नस्ता यह सायरंग इंद्रेणी प्राध्यापक डाक्टर बास्ते प्त्रिपाठी के रचरा ताप हाले कछ्या नौ में पड़नू आई गोथियो जस्ते तीमी मत आउने जाने रहने यो समाज नई हो कसलेके नई साथ लगने सिर्जे जती नेपाल कई हो मानिशको नाता प्यारो मिली जुली जिवनू मिठो चाचा चाची तता अमय जुने नाता पनी मिठो एसमा पनी तीमी मत चार आउने जाने चार रहने यो चार समाज नई हो चार ये शरी यो बनी सोर अक्षेर को चार चार अक्षेर माई ये शताए गरी अब यह अरनोस्ता यो बीर पूर्खा का भीता पनी ये चार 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 ये शरी चोट विस्राम गरदे चार चार अक्षेर माँ छोट विस्राम गरदे बाचन गरना सकीन चा ये शका बिविन लए हरु होना सकीन बिविन लए मा बाचन करना सक्षिंग कुण पहारले कुण खलाले तिमरो गती चेंके थ्योरे बीर पूर्खा कुण आधिले तिमरो यात्राषव के थ्योरे पनीगाना सकीनच अब आमी यसलाई लायवद्ध बाचन गरूनों ता मेरो बन्दा तपमायरको स्वर रामरो उनसाग छा अब यसलाई यही लायवद्ध गावनों सागिंचा बनने छाई ना आमी अवरको लायले पनी यसलाई गावनी कुशिस गरूना ला तपमायरू संग गई पाठ्यपुस्तक संग गई तपमायरू पनी यो कवितालाई लायवद्ध बाचन गरने अभ्यास गरूनोंस है लाग कुण पाहाडले कुण खलाले तिम्रो गती छेके थ्योरा बीर पुर्खा कुण आधिले तिम्रो यात्रा रोके थ्योरा पुर्वट्टिस्टा तिमीलाई सम्झी आजाई रुण्छा होला पस्चिम्रावी तिम्रो आजाई रक्त थारा दुण्छा होला कांगाडारा कालंगाको रुण्गा माटो बल्चा होला बीरा पुर्खा तिम्रो गाती तिम्रो गीत गौंगा भरी गुच्छा होला ये शरीका न सक्यों तिस्ताई गारी कुन पाहड ले कुन खोला ले तिम्रो गती छेके थेfikर बीरा पूर्खा कुन आधी ले तिम्रो यात्रा रोके थेümüz गरूर को जाएं बैग के तिम्रो कुन आकास बान न शक्यों पोरखले रच्यव नेपाल पहार तराई जुट नसर। पुर्वस्टिस्टा तिमिलाई सम्जिय अजय रून्च वला। पस्चिम्राबी तिम्रो अजय रक्तधारा धुन्च वला। कांगडार कलंगाको धुंगा माटो बोल्च वला। बीरापुर्खा तिम्रो गीत गंगाबरी गुच्छ वला। इस्ते गारी अरू स्लोक अरू बनी बाचन गारना सकीनछा। दयानोस्ता। अई बने जस्ते बनी गारना सक्यो। दिगर चामा आडो वतिम्रो चीशो इंउं भीत्र होला। बेत्राओती किनार भरी पावरखा को चिनो होला। बीरापुर्खा तिमीलाई मीतेरीले मात्रै बाद्यो। साघर्तरी संसार भरी बीरागर्खा रगत बाग्यो। तेस तारक बने एरनोोज। न का थुनी नेपाली लाई कसले छेकना सके घ्योर। ही मालको ही मना दी कसले रोकना सके घ्योर। बीरापुर्खा तिम्रै रगत नेपाली का नसा भरी। उही गीत उही गाउरव.. चंदरा सुर्य धोजा भरी। ये शरी। अगी मेले बने जस्ते आरको अरूलाय पनी असका उनसागचन। डिगर्चामा डोवतिम्रों चीशोहिऊं भित्र होला, बेत्राओती किनार भरी पोवरखको चीनो होला। बीरपुर्खा तिमिलाई मितेरीले मत्राइबादयो सागर्तरी संसार्वरी बीरगोर्खा रगत भरी। नाकाथुनी नेपाली लाई कसले छेकना सके थोरा, इमालको इमनादी कसले रोकना सके थे। बीरव पुर्खा तिम्रै रगत नेपाली का नसा भरी उही गीत उही का उरव चंद्र सुरिय धोजा भरी भाईबेने अरले पने असलाई लएवद्ध बाचन गर्न भायो अब हमी अरु क्रिया कलापती रा लागो अब तप में अरले अले समका क्रिया कलाप मा कभी ता बीदा को सामन्य परिचायो और कभी ता का कभी को परिचायो रो तिस्तेई गरी औनी कभी तालाई अथावा ज्यावरे छंदा को सम्रचना तिस्तेई इस छंद लाई बाचन गरने इस लोक लाई लाई बाचन गरने तरीका पनियामले सिख्यों अवाको क्रिया कलाप मा हमी उचारन अब्याज, सब्दार्थ, बाक्यमा प्रयोग, और्थवोद, प्रस्नोतर अब्याज, जस्ता क्रिया कलाप परूमा सवभागी हुन छियू अर्थाद अभ हामी ती क्रियाकला परूतिरा कियंदरी त्रहां छो खैत लग जस्ते या उचारण मैले समरचना पनी देखाई देगा छो अलिगती जस्ते या नुस्त यो आधी सब्द आधी या लेखता खेरे धी दीरगा लेखीं छो तर बोलदा एस तो बोलीं छो आधी ही यो चाहिं समरचना हो तेस्ते या नुस्त टिस्टा ये शरी उचारण गारनों सकिन छो तेस्ते ये गरी डिगरचा हो डिगरचा को सब्द को अर्था पनी ठीक छो डिगरचा वनेको टीबेट मारा आएको ये उटा गुम्बा तेस्ते ये अर्को कलंगा ये शरी उचारण गारनों सकिन छो तेस्ते द्वाजा लह तपने ये ठीक शांगा उचारण गारनों भरण अब हामी हुँँचा सब्द को अर्था तीर पनी हामी लाग छो लाईरनों सता थप्मेहर पाणि इस सब्द को अर्था सोच नों सता क्ये उखला टिपनुए बाईपने उन्छा, आपनो अढ्यास पोस्तिकामा, रपी बनेको पाक्रिस्तान को सिमा नाम परने यह नदी, नदी को नाम रपी नदी, तेस्थे, होग्व पवरक्षा ताह्amous क्य Kabbalung तेस्ते रस्नु वनेको हो निर्माडगार्नु बनावनु तेस्ते गती गती वनेको प्रवा बेक गुझनु वनेको अवाज आवनु तोनीत वनु लह। ये शरी तपहारले अवा रावी, पवड़ाक, रजनु, गती, गुझनु जयस्ता सब्ड़ाको पानी अर्थालेखना शक्नु छाएं। आपनो गुरु आमा संगा सुन्न शक्नोंच तपहर लाई अप्ठ्यारो कठिन लायका सब्दारो रेखांकन गरी राखनुष्ण अब बाक्यामा प्रविक्त आमीले जाने कही पहनी छांँ या नमुना का लागी एक तु यठा सब्दारो कषरी गरने नमुना का रुप में हैरनुभू जस्तो पुर्खा-बासा पुर्खा ले दियेको संपति हो अर्था बासा पुर्ख्योली संपति हो पुर्खा- शाजैने छा तेस्तै गरुड हो गरुड्र त अर्था ठाँ छंद एच्छ बाक्यामँ प्रयोकर नोको लागे सब्धको अर्था ठाआ पाँपन परम लेंinação छाँ तेस्ते गरुड बेग संगा आकास मा उड़ने पंची हो जरा जाती हो तेस्ते पवरख यसको अर्थता अईपनी भनेवामले पवरख भनेगो पुरुशार था आपनो पवरख ले बांचन शकनो गवरब को कुराहू तेस्ते डोब सब्दा छा डोब बनेगो चीनो शाप पदचा बीरपुर्खा का पाईला को डोब युदस्थामा अजय होला तेस्ते चीनो सब्द डिगर चामा अजय पनी बीरपुर खागो पद जाबको चीनो होला अर्थार चीनो सब्दलाई अमेले यह सरी प्रयोगर्यों अब मितेरी भनेको मित्रता संग समन्दित छिमेकी देश अरु संग नेपाल को मितेरी समन्दा छा लह भाईवेनियरू यस्ताई गरी अंड्या सब्दावर लाई पनी अर्था खुलने गरी संदर्व अनुसार बाक्यमा प्रयोगर्न सक्नु उन्छा योता नमना का लागी एक दुएटा अभियास मात्रे गरियेको अब अर्को क्रियाका लापतीर लागू अब हमी कभिता लाई तो लाई बद्द बाचान करें कभिता तो पड़ें अब हमीले कभिता को अर्था पनी बुझन पर चानी है नता यो कभिता को भाब के होला अर्था के होला अब कभिता ले कस्तो गीशिम को संदेह दियेगो छा इकुराहरू बुझन जरूरी छा अब हमी पहलो स्लोक काई अर्था तिर लागा उन्ता है जस्त यह नस्त अब पड़ें जानोस रत्पाहर इसको अर्था पनी बुझन जानोस है ला कुन पहार ले कुन खोलाले तिम्रो गती छेके थेवर बीर पुर्खा कुन आदीले तिम्रो यात्रा रोके थेवरू गरुड को जाए बेगती म्रो कुना कासले बान न सक्यो पवर खले रचेव नेपाल पहार तराई जुट न सक्यो अब याँ नेपाली भीर बिरंगना हरू ले जुन एउटा नेपाल को नेपाल लाई सम्रच्छन कारनको लागे नेपाल को सीमा लाई जुगाउनो को लागे नेपाल को अखन्नता लाई सम्रच्छन कारनका लागे जुन प्रयास जुन त्याग जुन बलिदान गरे का थिये क्यों बलिदान लाई ये हरफ हरले सम्रच्छन कारे का थिये त्याई कुरालाई कभी ले कभी तामा मुत्त कंठले नेपाली बीर सेना को नेपाली सपूत हरुको मुक्त कंठले प्रसंग सागरे का थिये राष्टी एकता का सुत्राधार राष्ट नायक प्रिस्वनाण साले राज्य एगी करनको अवियान थालनों पुर्व नेपाल 22-24 राज्य मा भीवक ता थियो अर्थाध भाईवेनिये राष्ट तिरले लग न घुझे को जो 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 बिवक्त थियो ती आपसी साना साना टुक्रे राज्यहरू भुरे राज्यहरू का बीजमा मेल मिलापपनी थिये न। यसले नेपाल रो नेपाली को कुने इत उने सम्भावना पनी बोगे को थिये न। की नकी ती शाना साना राज्यहरू एका पस्मा मिलेला नेपाल को बिकास बंदा खीचातानी जही जगडा कलहा दोन्यमा व्यस्त थिये जशले गर्दा नागरी करूका शुख तुखर ख़का कुरारू वजल्मा परेका थि विकास नेर्बान का कुरारू वजलमा परेका थी। तेसले के देखामदाई ना थे वने नेपाल को ही टुने छाट कार्ट देखामदाई ना थे। तेसले प्रिद्मिनार्ण साल लाई यो कुरा को बोध भायको थी। यस परिष्थिति लाई राम्ररी भुजे का महान योद्धा प्रिफ्रान साले नेपाल राज्यलाई एकी करणगरी सीमा विस्तार को कारियो प्रारंबा गरेका थी। ततकालीन समायमा देखा परेको बिदेशी हस्ताचेप नेपाली बीर योद्धा हरुलाई साय उने कुराई भायको तेसले उने हरुलाई आपनो प्रांडबंदापनी राष्टियता स्वतंत्रता रापनो प्यारो भुमी नेपाल को अखण्नाता प्यारो थी। नेपाल राष्ट प्यारो थी। तेसले उने हरु बिदेशी हस्ताचेप का बिरुद्ध जाय लागे। उने हरुले तेसलाई सावना सकेन। बिशाल नेपाल निर्माण का संधर्वमा नेपाली बीर हरुले पुरुवमा टिश्टा रप्पस्चिम्मा कांगणा सम्मा नेपाल को जण्ना फ़राय का दि। नेपाली सेनार अंग्रेश सेना बिज नाला पानी को खलंगामा अम्मार सिंग थापा भक्ति थापा बलवत रकुमर जस्ता बीर राष्ट भक्त सेनार ले देखायको अदम्य साज युद्ध काउसल रब बीरताको अनुपम राष्ट भक्ति इतियांसका पानामा चर्मा अंकीत छा लाष्ट प्रेमला सर्वत चठाने एश्ता बीर पूर्खा अरुको अग्वाइले नेपाली सेनामा अद्धिममा सहास बड़े को थिय। यस अवस्ता मा बीदेशी अरुको हस्ता छे पलाई सोन शकने कुरेई भाय तेसे ले बीर पूर्खा का कारण ले नेपाली बीर सेना लाई, विश्च को कुनाई पनी सक्तिले छेकन सक्ने अवस्ता थिये ना, रोक्न सक्ने अवस्ता थिये ना, तिसेले तेई संदर बलाई यां जोडे र, कभी ले क्ये वने का सन्मने, कुन पाहार ले, कुन खोला ले, तिम्रो गती छेके छर, बीर पर्नने छेमाता लाई, कसेले रोक्न सक्ने थिये, उन्यारू राष्टरखतका लागी, राष्टियाता कलाई समर्पीत थिये, तिसेले, युद्दा का यात्रा मान, बीर पुर्खा का पाहिला हरू, अभिरल रूप मान गती सिल्पाहिड़ा तुने आधिले तुफाने पाले बिचली पनावना सके ना। अकास मां कावा खांदे उन्ने गरूड को बेग जहेती इनको गती बड़ी रहे, केस गती लाई कुनाई सकती ले बान न सकने अवस्ताने थिये, बीर पुर्खा का त्याग समर्परंड रा युद्धा कौसल ले यो हिमाल पहाड रा तराय म मेले को योटा सिंगो राष्ट को निर्माणू न सकेको, येस तथ्यालाई कभीले यो पईलो स्लवक मां ससक्त रूप मां उठाय काचा, गरूड को जहें बेग तीमरो कुनाई कासले बान न सक्यों, पावरा खले राचेव नेपाल पहाड तराय जुद्ध न सक्यों, तिन बीर पुर्खा का पवरुखारू ले किनकाई बलिदान ले आजयो हिमाल, पहार तराय मेले को जुन भुगोल को सम्राचाना भवने को राष्ट चा ति राष्ट को सम्राचाना को देन हामरा बीर पुर्खारू को, तैसर यो पईलो स्लोप मां कभीले ये भाव हरू लाए स सक्ता रूप मां उठाय काचा, तबी द्यार्थी भावेनेहरू, अब हमी अरको दोस्त्रो स्लोक को अर्थबोद करूं, पहिलो तभावेनेहर लाए भुजना आयो होला, अब हैर नुस्ता पुर्वच्टिस्टा तिमिलाई सम्जी अजयी रुण्छा होला, आवी तिम्रो अजयी रक्तधारा धुण्छा होला, कांगडार कलंगा को धुण्गा माटो बोल्चा होला, बीरपुर्खा तिम्रो गीत गंगाबरी गुच्छा होला, तैर्नुस्ता कसरी, नेपाली अरू हमिल्याई अगी पनिभान्यों, पुर्वबामा टिस्टा पुग पुण्षक्तिको सामुमा कईले आमें जुके थें, जस्ता कवीत अरूपनी छन, अन्य कवी अरूका, अव यसे कुरा अरूला ले लेर, पुर्वबामा आमें टिस्टा समपुएगा थें, प्रिज्विनार साले नेपाली की करण पस्चाथ, नेपाली बीर सेनाले सिमा ब् आरेका थे, एल्ड पी विक्रम सममात अठार से बहत्तर मा भय को सुगावली संधी, सुगावली बने ठामा जुन संधी भायो, तीयो संधीलाई सुगावली संधी बनिंजा, सुगावली संधीले नेपाल को, भुखन्डा को, सिमा बिस्तार को कारियलाई खुमचियाई दि यो भुभाग नेपाली सिमा बाट अलग इनू परने अवस्ता आई पर यो तेसे ले यो अलग इनू पीड़ा को कुराओं। नेपाली सेनाहरू को घाव बढ़ने कुराओं। रिदय छिया छियाओने कुराओं। तेसे लिए एस पिडावा नेपाली बीर्षे ना को अतमें सास रा युद्धकव सललाई अजाई पनी यो भुभागले बीर्षे को छाई न होला तेसे लिए पास्चिम रावी आमी पास्चिम रावी ना दिसम मा पाकिस्तान को सिमा मा रावी ना दिसम मा पके गाथियों अर्थात अम्रस्चिम रावी ना दिसम मा पास्चिम रावी ना दिसम मा पास्चिम रावी ना दिसम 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 रावी ना दि तेस्ते गरी ती अपार पिडार व्यथा का घाउ सम्झी देई पुर्व को टिस्टा को बियोग मा आसु धार देए होला टिस्टा ले आफुलाई नेपाली भुमी को गवरब गर्ण न पायका मा अजैसम मा भकानी देए होला बियोग को पिडाले छटपटाम देए होला नेपाली भीर सपुत अरुको रगत को धारा लाई राबी नदिले धोई देर सफा गरी देगो थियो सिमा बिस्तार का संदरव मा नेपाली सेनाले पस्चिम कांगडा सम्मा अपनो अधिकार थापित गरी सकेगा थियो खलंगा को युद्धामा भक्ति थापा जस्ता बीर सपुत को युद्धा कोशल को गुणगान कलंगा अर्थात खलंगाले करदेए होला यसरी इने भाब हरुलाई दोस्तरो सलोक मा ससक्ता रूप मा कवी ले उठाए का जो अजही कवी का भाबना हरुका अधार मा ब्यक्त गरने सब्दारू अजही यहां अप्पूग वाईरे काशुँगा तो राष्ट राष्ट येताको कुरा अत्यांत बीर पुर्खारूमा थियो हामी तिने संतती हों रा हामीले हामरो राष्ट को सम्रच्छन मा लागनू पर सा भन्ने आमीलाई बहान इभनाय अरू इमाहान भनाय अरले हामीलाई प्रेरणा पनी दिये को सा तो विद्यार्थी भाई बने अरू अब हामी येसको साथ साथ है हामीले इकुरा हरू बुजों त्यांका ढूंगया माटामा नेपाली सेना को पच्छाप नमेटी नेगरी रायको छा ति पच्छाप आजब परेंता होलन हामीले खोजी करें माने पाउन शकिन चा ति माट तो त्यांको ढूंगया माटोले आपनो गर्वमा त्यांको भूमीले नेपाली बीर सेना को पच्छाप लाई सुराची तराखे कही होला यू पगले राणा पाखा सुसाओ दे बहाए कि गंगाले आज परेंता नेपाल को ततकालीन सरुणीम इतियांस का गीत गुद अब हामी अर्को क्रिया का लापतीर लागों तब दे आर्थिवाए बेने हरो अब हामीले पड़ेर बुजेको ना बुजेको ठापाऊना मुल्यांकन गर्ना कि यह प्रस्नारू मा सोच्छू यह स्लोक्सांग समांधित तपनाहर ले बुजन भयोला तपनाहर एसकाल आई आ सकरी अरानोस अहीत है दस्ता यहनान में पगिको अब तब दोस्टा नि अर्था में पजीश्या ना र्को कुन पहार ले कोम फुला। मुला आई तिम्रो गटी चे शेखे थो रा बीरा पुरका कुना दीले तिम्रो यात्रा रोके थो रा गरूर कोजाए ब्यगा तिम्र कुना कासले बान्द सक्यों पाउरखले राचेव नेपाल पाहड तराई जुटन सक्यों अब प्रस्णा अर्वेरनुसाई लह इप्रस्णा को यहां चारवटा प्रस्णा शन इप्रस्णा को जवाब खज नोस्ता कुन पाहड ले कुन खोला ले तिम्रो गती छेखे थेरा प्रणुको आसाय के हो पुर्खार को बेगलाई किये संगा तुला ना गरिये को छा सिंगो नेपाल को रचना कसरी भाय को गती र पाउरख सब्दा को अर्था लेखनो उस्ता कुन पाहाड ले तिम्रो गती छेखे थेरा इसको आसाय क्योड ख़ोक आपनो देश को रच्या रस्षी म्हाल विश्थार को काम महां बीर पुर्खार को गती कुने कुराले, पहाड ले, आधीले, हूरीले, क्ये ले पनी छेक्न नसकेको कुरा, यां कभी धाम उलेखछा। हैं तो इसको आसे तेवाइना तो, तेस्ते बीर पुर्गार को ब्येगला क्या सना तुलाना गरियेकोच। तेस्ते बीर पुर्गार को अदम्य साज, त्याग, बलिदान र पौरखकले, शिंगो नेपाल को रचना कसरी भाइकोच। गती र पौरख साब्द को अर्था लेखनोज। यो तामीले अई बनी यो पौरखको ता अई बनी अभियास करें थें वही न, ब्येग बनेगोच। क्योच। पौरखको अर्था के पुरुशार्था र ब्येग को अर्था प्रभाद वा गती होग। खेड़ुता लह विद्यार्थी भाइवेन हैरू तपहर ले पहलो र दोस्त्रो श्लोक को अर्था बोट अनि हैंविले तपहर ले कतीको बुजनुग आये छा भन्रेकुरायर को याँ उटा अभियास का लागी बोद अभियास बनी गरें। अभा एस स्वाची तपहर लाइए अभा अरको दिन का लागी मा त्यस्रो र चाउथो श्लोक को अर्था बोट एस तई सब्दार था बाक्यमा प्रयो जस्ता क्रिया कलाप भरू रहने छन। तपहरू यो कवितालाई लाय बद्दारूप मां मिट्ट ढङले बाचन गरना सक्ने गरे सिकेर पनी आउन होज। आजको कच्छा मां यहार को सक्रियता देखेर मलाई खुशीला आएगो छा। फिर येस्ताई चल्फल अरको कच्छा मां चल्फल मां साव आगी उनुने छा। रा अफ्रलाई परेकास समस्या रूपनी राखनुने छा। पन्ने कुरारो राखताई। मां यहार लाई हार दिक आवार बेक्त गर देए। आजको कच्छा यहीं अंतिया गर्न चान्चु। धने बाद। नमस्कार। थाउ जुश ऑट मुटने दुश मुटने बाद। थाक domains यहीं जसा रिरीछाव सुदी घुश टreciो कच्छान खांको कुश दूने बहारे मीष आगको क्या है है झाल